नमस्कार Sanskrit के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपको इसका सॉल्यूशन लेकर के आऊंगा। किसका? कर्णस्य दानवीरता। हम लोगों ने चैप्टर का एक्सप्लेनेशन कर लिया था भाग एक, दो, तीन, चार, पांच, छह के आधार पर, और चैप्टर का एक्सप्लेनेशन करने के बाद कंप्लीट चैप्टर रिवीजन भी दिया। लेकिन अब अवसर है हमारा मौखिक और लिखित अभ्यास करने का। आज हम मौखिक अभ्यास पर चर्चा करेंगे। देखिएगा, मौखिक अभ्यास का मतलब होता है हम पे बनने वाले जितने भी प्रश्न हैं वो मौखिक रूप से याद करना। लेकिन उससे पहले भी मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है। वो जरूरी बात क्या है? देखिएगा, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म magnet brains परिवार जो आप लोगों को देता है हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन। और हंड्रेड परसेंट का मतलब ही होता है निःशुल्क, हंड्रेड परसेंट निःशुल्क, आपसे कोई भी रुपया पैसा नहीं लिया जाता है। और उसके साथ साथ यहां पर आप लोगों को मालूम है कि अध्ययन के साथ सारी क्लासेस आपको यूट्यूब पर मिलेंगी। ध्यान रखिएगा, अगर परीक्षा में आपको अच्छे से अच्छे अंक लाने हैं तो यूट्यूब पर सारे सब्जेक्ट की आप क्लास यहां पर प्राप्त कर सकते हैं। और उसके साथ साथ भी आपको एक सुनहरा अवसर और है कि magnet brains के द्वारा यहां पर आपको सारे सब्जेक्ट के बहुत अच्छे नोट्स तैयार किए गए हैं। शिक्षकों के द्वारा बेहतर से बेहतर तरीके से नोट्स यहां पर तैयार किए गए हैं सेवेंथ क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक के। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसे ही लिंक पर जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। तो बिल्कुल भी देर मत करिएगा, विलंब मत करिएगा, क्योंकि परीक्षा का समय हमारा नजदीक है। ध्यान रखिएगा। अब हम चलेंगे कहां? क्लास पर। क्लास हमारी आज रहेगी मौखिक की। आप देख पा रहे होंगे लिखा है कक्षा दसवीं Sanskrit bihar board कर्णस्य दानवीरता द्वादशः पाठ अभ्यासः मौखिकः, मतलब मौखिक अभ्यास। हम इसमें लिखने की जरूरत नहीं है, आप केवल मौखिक रूप से इनको याद कर सकते हैं, क्योंकि कक्षा में ही आपको कोशिश की जाएगी इसमें कि आप याद करें। ध्यान रखिएगा, आप ध्यान से पढ़िएगा और कोई भी आपको अगर डाउट लगता है तो कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर मुझे बताएं। ध्यान रखें, अगर जब तक आप नहीं बताएंगे तब तक मैं आपका समाधान नहीं कर पाऊंगा। ठीक, तो यहां पर पहले प्रश्न पर ही चर्चा करेंगे। पहला प्रश्न हमारा क्या दिया हुआ है, आप ध्यान से देखिएगा। पहले प्रश्न में क्या यहां पर बताया है, अधोलिखितानाम पदानाम पर्यायवाची पदानि वदत। ध्यान रखें, सबसे पहली बात तो आप लास्ट का शब्द देखेंगे वदत। ये वदत का मतलब होता है बोलो। वदत का मतलब क्या है? बोलो। और कहां से लगा हुआ है? ये लोट लकार का लगा हुआ है। किसका है ये? लोट लकार। लोट लकार का मतलब आज्ञार्थक। अब यहां आज्ञा दी जा रही है अपने को, आज्ञावाची शब्द है आज्ञार्थक, ठीक है ना। लोट लकार हमारा आज्ञार्थक होता है। अब यहां पर सबसे पहली बात तो यह है कि ये आज्ञा दी गई है तो क्यों? उन्होंने ये कहा है कि आप लिखो, पढ़ो, बोलो, ठीक। अब यहां अधोलिखित लिखा है। अधोलिखित पूरे पद की बात करें तो षष्ठी विभक्ति का बहुवचन लिखा है। जैसे आप लोग देखते हो रामाणाम लिखा रहता है, रामाणाम आप देखते हैं पुस्तका नाम, पुस्तका नाम, पुस्तका नाम, पुस्तका नाम, ऐसे लिखा मिलता है आपको, ठीक है ना। रामाणाम, पुस्तका नाम, फलानाम, ठीक, तो वैसे ही लिखा हुआ है अधोलिखिता नाम, तो ये भी हमारा षष्ठी विभक्ति का बहुवचन ही होगा। अब यहां पर बात करें हम कि अधो, अधः प्लस लिखिता नाम, अधः प्लस लिखिता नाम, ठीक है ना, लिखिता नाम, अधा प्लस लिखता नाम का मतलब है अधा मतलब नीचे और नीचे लिखे हुए, जो हमारे नीचे लिखे हैं मतलब क्या, नीचे तो ये लिखा हुआ है, तो नीचे लिखे पदा नाम मतलब पदों को, जो हमारे नीचे लिखे हुए पद पद हैं उन पदों को, उन पदों के पर्यायवाची, पर्यायवाची का मतलब होता है उनके समान अर्थ को देने वाले। जो ये शब्द दिया हुआ है मूढ़, वाजिन, वारणा, क्षीरम और भुजंगा, कनकम, अब ये शब्द दिए हैं इनसे संबंधित अर्थ को देने वाले कुछ पर्यायवाची शब्द यहां पर लिखना है। लेकिन मैं उससे पहले आपको बता दूं कि यहां पर मैंने आपको एक बताया है कि ये षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है, तो पदानाम भी हमारा षष्ठी विभक्ति का बहुवचन ही होगा। जैसे आप देखते हैं फलानाम, पुस्तकानाम, रामानाम, वैसे ही होगा पदानाम, तो षष्ठी विभक्ति का बहुवचन यहां पर भी हो जाएगा। फिर लिखा पर्यायवाची पदानी, अब ये पूरा पद है, ये अलग अलग तो है नहीं है, ये पूरा पद दिया हुआ है। पूरा पद जब दिया हुआ है तो पूरे पद पर हम चर्चा भी करेंगे, पूरे पद पर चर्चा करेंगे तो उसमें पहले मैं आपको बता दूं कि यहां पर लिखा हुआ है पर्यायवाची पदानी में फलम फले फलानी, पदम पदे पदानी, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, यहां पर प्रथमा विभक्ति का पूरा बहुवचनांत पद हो जाएगा। आप कहेंगे कि सर आपने ये प्रथमा विभक्ति क्यों कह दिया है, द्वितीय में भी तो समान बनता है। भाई प्रथमा द्वितीय दोनों समान रहते हैं नपुंसकलिंग के रूप, ठीक। तो पदम पदे पदानी, पदम पदे पदानी, फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, जलम जले जलानी, जलम जले जलानी, बनता है कि नहीं? हाँ बिल्कुल बनता है। अब हम इसका अर्थ निकालते हैं, अर्थ जैसा देगा वैसा हम मान लेंगे। देखिए यहां लिखा हुआ है नीचे लिखे पदों के पर्यायवाची पदों, पर्यायवाची पदों को बोलो, पर्यायवाची पदों को बोलो, पर्यायवाची पद न बोलो नहीं, पदों को बोलो। तो यहां पर हम मानेंगे द्वितीय विभक्ति का बहुवचन। क्या बोलेंगे? द्वितीय विभक्ति का बहुवचन बोलेंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। आपको समझ में आ गया होगा। अब यहां लिखा है वदत, वदत मैं आपको बता चुका हूं लोट लकार आज्ञार्थक का है, लेकिन कहां का रूप है ये आपको मैं आपको यहां बता रहा हूं। मध्यम पुरुष किसका है? मध्यम पुरुष बहुवचन का रूप बना हुआ है, मध्यम पुरुष बहुवचन। मध्यम पुरुष बहुवचन में बनता है बद, एक वचन में देखिए एक वचन में बनेगा बद, द्विवचन में बनेगा वदतम और बहुवचन में बनेगा वदत।
वदत, ये बनेगा। आप सोचोगे कि सर ये मध्यम पुरुष का है तो फिर प्रथम पुरुष का क्या है, तो वहां बनेगा वदत, वदताम, वदन, इस प्रकार से बनेगा। ऐसे हमारे रूप चलते हैं, ठीक ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं इसके बाद। अब इसमें जो इन्होंने नीचे पद दिए हुए हैं वो मैं पद आपको बता चुका हूं, ठीक। अब यहां पर देखें थोड़ा सा एक मिनट इनका अर्थ देख लें तो आपके द्वारा ही इनका पर्यायवाची बता दिया जाएगा। आप बताएंगे, क्योंकि मैंने चैप्टर का जब एक्सप्लेनेशन किया तब आपसे एक एक नहीं, दो दो नहीं, तीन तीन नहीं, चार चार तक पर्यायवाची मैंने आपको बताया, ठीक है ना। लेकिन उसी चैप्टर से आपको उठा करके यहां रख देना है। यही तो हमारे प्रश्न है। मौखिक अभ्यास और लिखित अभ्यास कहां से आते हैं? सारा का सारा चैप्टर का मटेरियल है। अब देखिए, परीक्षा जब board exam होता है तब चारों तरफ से हमें सोचना होता है, केवल और केवल पुस्तकी कीड़ा भी नहीं बनना है। आपको ये प्रश्न दिया है उन्होंने, अब यहां पर आपको जो आपके पुस्तक में दिया है उसका, जैसे मूढ़ का मतलब मूर्ख होता है, मूढ़ा का मतलब क्या होता है? मूर्ख। दूसरा शब्द दिया हुआ है वाजिन, वाजिन घोड़ा का पर्यायवाची है, घोड़ा। अब Sanskrit में घोड़े को क्या कहते हैं वो आपको यहां लिखना है। आप अश्वा भी लिख सकते हैं, घोटक भी लिख सकते हैं, तुरंग भी लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक। अब यहां वारण शब्द दिया हुआ है, वारण का मतलब होता है हाथी। अब हाथी को Sanskrit में क्या कहते हैं? गजा भी कहते हैं, हस्त भी कहते हैं, कुंजन भी कहते हैं, कुंजर भी कहते हैं। तो आप यहां हाथी का पर्यायवाची लिख सकते हैं। फिर इसके बाद लिखा हुआ है क्षीरम। क्षीरम, क्षीरम का मतलब यहां देखिए दूध होता है। अब दूध को आप Sanskrit में क्या कहते हैं? दुग्धम भी बोलते हैं, पयाह भी बोलते हैं, अमृतम भी बोलते हैं, आप लिख सकते हैं, ठीक है ना। जब आपको ना कुछ याद हो तब की मैं बात बता रहा हूं। फिर इसके बाद भुजंगा लिखा हुआ है, भुजंग बताने की जरूरत नहीं है, हम भुजंग ये है, विषधर पन्नग व्याल यही, विषधर पन्नग व्याल अहि और फणि फणियुत भुजंगा, अर्थात सर्प। सर्प के पर्यायवाची कौन कौन है? विषधर पन्नग व्याल अहि फणि, और कौन कौन से हैं? आप तो कालिया भी लिख सकते हो, आप तो वासुकी भी लिख सकते हो, अजगर भी लिख सकते हो, काला भी लिख सकते हो, करिया भी लिख सकते हो, लिख सकते हो, ये सर है। लेकिन मुख्य रूप से जो शब्द होते हैं उन्हीं शब्दों के आधार पर हमें सर्प को यहां पर पर्यायवाची लिखना चाहिए। फिर इसके बाद कनक लिखा हुआ है। अच्छा, कनक का मतलब देखिए, मैंने देखा है कि आपकी जैसे आपकी साइड में तो नहीं आया बिहार साइड में, लेकिन जब भी जो आपकी ये भोजपुरी मूवी वगैरह आती हैं तो कनक शायद वहां पर आटा को भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो आप उसमें कनक का अर्थ आटा भी होता है, कनक का अर्थ स्वर्ण भी होता है, कनक का अर्थ धतूरा भी होता है, होता है कि नहीं? तो आप इसके आधार पर यहां पर क्या लिख सकते हैं? पर्यायवाची लिख सकते हैं। सबसे ज्यादा मुख्य तो हमारे लिए जानना क्या है? शब्द का अर्थ। शब्द का अर्थ अगर पकड़ गए तो आप पर्यायवाचियों को भी लिख सकते हैं, उनके अर्थ को भी लिख सकते हैं। फिर परीक्षा वाला परीक्षक कुछ भी पूछे, आंसर का आंसर देंगे और आंसर के साथ नंबर मिलेगा। ठीक, चलिए देखते हैं।
ये लिखे हुए हैं। यहां एक एक लिखने, यहां देखो कोई भी हमें यहां पर निर्देश नहीं दिया गया है कि कितने पर्यायवाची लिखना है, फिर भी मैंने दो तीन दो तीन दो तीन करके ऐसे लिखे हैं यहां पर। ठीक, आप लोग थोड़ा सा इसको देखिएगा। ठीक, सबसे पहले दिया हुआ है यहां मूढ़ा। मूढ़ा शब्द का दिया है मैंने यहां मूर्खा। मूढ़ा शब्द का क्या दिया हुआ है? मूर्खा। दूसरा दिया हुआ है अज्ञा, तीसरा दिया हुआ है अज्ञानी। दिया है कि नहीं दिया? फिर आप समझ पा रहे होंगे मूर्ख कौन होता है? जो अज्ञानी होता है वही अज्ञ होता है। अज्ञ अज्ञानी मतलब जिनको किसी भी व्यक्ति किसी भी चीज का ज्ञान ना हो वही तो मूर्ख है, वही तो मूढ़ है, मूढ़ा। फिर इसके बाद दिया हुआ है वाजिन। वाजिन शब्द दिया हुआ है, वाजिन माने अश्व घोटका तुरंगा। अब यहां पर आप बाजी भी लिख सकते हैं, केवल वाजी, ये केवल वाजी लिख सकते हैं, ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये हमारे घोड़े के पर्यायवाची है। किसके हैं? घोड़े के पर्यायवाची। अब यहां पर एक शब्द और आप देखिएगा, जैसे वारण शब्द दिया है, वारणा, ठीक, और यहीं पर वरुण लिख दिया जाए, वारण की जगह वरुण लिख दिया जाए तो ये जल का पर्यायवाची बन जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। ठीक, तो वारण शब्द दिया है, गजः हस्ती मातंगः कुंजर कुंजन, ये हमारे, आपने कुंजन वन का नाम सुना होगा, कुंजन वन नाम सुना है कभी? अगर सुना है तो हाँ या ना तो कम से कम लिख सकते हैं कमेंट में, ठीक है ना। कुंजन वन में उसका नाम कुंजन वन क्यों पड़ा? क्योंकि वहां पर हाथियों की तादाद बहुत थी, हाथियों की संख्या बहुत थी, इसीलिए उसको कुंजन वन कहा गया। ठीक, चलिए आगे देखें। इसके बाद अगला शब्द दिया हुआ है क्षीरम। क्षीरम जैसा कि मैंने बताया कि इसका अर्थ होता है दूध, और दूध को हम Sanskrit में बोलते हैं दुग्धम पयः। ठीक, इसके बाद भुजंगा शब्द आया है। भुजंगा, भुजंगा में देखें सर्पः, भुजंग माने सांप, तो सर्पः अहि विषधरः भुजंगः लिख सकते हैं आप। फिर इसके बाद दिया हुआ है और भी लिख सकते हैं विषधर पन्नग, पन्नग भी हमारा सर्प का पर्यायवाची है, विषधर पन्नग व्याल, व्याल ये भी हमारा सर्प का पर्यायवाची है। ठीक, फिर इसके बाद कनकम शब्द दिया हुआ है, क्या दिया है? कनकम, और कनकम में दिया हुआ है स्वर्णम कंचन दीप्ता दीप्तता दीप्तका। ठीक, तो यहां पर भी आप देखें स्वर्ण हमारा क्या है, स्वर्ण में सोना, स्वर्ण का मतलब सोना और कनक का मतलब भी सोना होता है। आगे चलें, आपको समझ में आया कि नहीं, पर्यायवाची याद हुए कि नहीं? क्योंकि महत्वपूर्ण यहां पर याद करना है। इतना समय आपको फिर दोबारा हो सकता है ना मिले, रिवीजन की क्लास में आपको रिवीजन रिवीजन के तरीके से करवाया जाएगा। हो सकता है कि एक दिन में पूरा चैप्टर का चैप्टर हो जाए, चैप्टर एक्सप्लेनेशन और लिखित और मौखिक अभ्यास पूरा का पूरा एक बार मैं कोशिश करूंगा।
ठीक है ना। तो डेढ़ से दो घंटे की क्लास कंटिन्यू हो जाएगी आपकी, इसीलिए आप अभी इसको एक बार पढ़ लें बहुत सुंदर ढंग से, फिर रिवीजन करेंगे परीक्षा के समय, ध्यान रखिएगा। और परीक्षा में ज्यादा समय नहीं है शेष, इस बात का भी ध्यान रखना। फिर प्रश्न क्रमांक दूसरा आया, प्रश्न क्रमांक दूसरे को हम करेंगे और प्रश्न क्रमांक दूसरा हमारा क्या है, इसको पहले बात हमें तो प्रश्न का प्रश्न पढ़ना है। प्रश्न क्या पूछ रहा है, अधोलिखता नाम पदानाम, क्या लिखा है, अधोलिखता नाम पदानाम प्रकृति प्रत्यय विभागम वदत। अर्थात अधोलिखता नाम माना, अभी इसके पहले भी मैं आपको अधो के बारे में बता चुका हूं, अधा का मतलब होता है नीचे, ठीक। अर्थात नीचे लिखता नाम माने लिखे, पदा नाम माने पदों के, पदों के। प्रकृति, प्रकृति का मतलब होता है धातु, अर्थात जिस जिस धातु या जिस क्रिया से, जिस शब्द से क्या है किसी का शब्द का निर्माण हो, वही मूल प्रकृति कहलाती है, मूल शब्द। और प्रत्यय का मतलब होता है जो पीछे जुड़ता है, प्रत्यय का मतलब होता है हमेशा पीछे चलने वाला प्रत्यय। उपसर्ग क्या होता है, हमेशा शब्द के साथ में आगे जुड़ता है, वो उपसर्ग कहलाता है, ठीक। तो यहां प्रकृति और प्रत्यय, विभागम का मतलब होता है अलग अलग करना, विभागों में बांटना, और बदत माने बोलो, वो कह रहा है बोलो, अर्थात प्रकृति और प्रत्यय को अलग अलग करके बोलो। अब यहां पर कैसे बोलेंगे आप ध्यान से देखिएगा। यहां पर यह बताने की जरूरत है क्या कि इसमें कौन सी विभक्ति है, षष्ठी का बहुवचन, इसमें षष्ठी का बहुवचन, और बदत में लोट लकार आज्ञार्थक, विभाग विभाग करो, ठीक है ना, विभागम प्रथमा का एक वचन, प्रकृति प्रत्यय आपका शब्द दिया हुआ है। यहां पर दिए हुए हैं सबसे पहले वक्तव्यम, क्या दिया है यहां, वक्तव्यम, दूसरा दिया हुआ है उपगम्य, तीसरा दिया है इच्छामि, फिर दिया हुआ है श्रूयताम, फिर दिया हुआ है वाजिनाम, ठीक है ना। अब यहां पर बाजीनाम दिया हुआ है, तो यहां पर सबसे पहली मैं बात बता दूं आपको कि यहां पर जो दिया हुआ है ये बच वक्तव्यम बना हुआ है, देखें वक्तव्यम शब्द दिया हुआ है, बच धातु है और तब्यत प्रत्यय, क्या है, वच धातु, बच धातु है और यहां पर तब्यत प्रत्यय है और इससे बनेगा हमारा वक्तव्यम। तब्यत प्रत्यय से बनने वाला शब्द हमेशा पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग तीनों लिंगों में हमारा निर्माण होता है, तीनों लिंगों में हमारा बनता है। ध्यान रखें यहां पर लिखा हुआ है वचतव्यम, वच प्लस तब्यत दिया हुआ है, वच प्लस तब्यत दिया है, ठीक। अब यहां पर वच से आप बनाएंगे वक्तव्यम, चा के स्थान पर हम चोह को सूत्र से का कर देंगे तो यहां बन जाएगा क्या, वक, और तब्यत का तब शेष रहेगा, तब शेष रहेगा और ताकि हमारी क्या हो जाएगी, हलंत्यम, इसे संज्ञा और तत्सलोपा से लोप हो जाएगा, तब बचेगा। जब इसको हम जोड़ेंगे तो ये हमारा क्या बनेगा, वक्तव्य, क्या बनेगा, वक्तव्य, और विसर्ग लगा देंगे तो पुल्लिंगवाची शब्द बन जाएगा वक्तव्य। और विसर्ग को हटा करके अगर इसमें हम बड़ा आ लगा देंगे तो बन जाएगा वक्तव्य, स्त्रीवाची। और यहीं पर हम बच धातु में वक्तव्यम तव्य प्रत्यय लगा करके और माँ जोड़ देंगे तो क्या कर देंगे, वक्तव्यम, ये नपुंसकवाची बन जाएगा। और यहां पर जो शब्द दिया हुआ है वक्तव्यम, आपका नपुंसकवाची शब्द दिया हुआ है। ध्यान आया, समझ में आया? ठीक। अब यहां पर मैं आपको देखिए ये शब्द जो बता रहा हूं, इन शब्दों पर आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, क्योंकि वहां पर जब आएगा आपका कि बच प्लस तबियत से बनने वाला शब्द क्या है, तो आपको क्या बनाना है फिर, वक्तव्यम। बनते तो तीन है, तो यहां तीनों भी आपको मिल सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है कि आपको वक्तव्यम मिले। जो आपका यहां पर दिया है बिल्कुल सेम, आप सोचें कि अगर यही परीक्षा में मिल जाएगा तो ये कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि तबियत प्रत्यय और वच धातु से बनने वाला शब्द पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग तीनों लिंगों में बनता है। तो वहां पर अगर मां को हटा करके वो विसर्ग लगा देता है तो इसमें कोई बड़ी वो वाली बात नहीं है, आउट ऑफ सिलेबस नहीं है। आप सोचो कि सर पुस्तक से बाहर आया इसीलिए बना नहीं, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये कोई ज्यादा नहीं, ये हमारी सूझबूझ है, क्योंकि ये तबियत प्रत्यय से बनने वाला प्रत्यय हमेशा पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग में रूप निर्धारित करता है। यहां हमारा पुल्लिंग है, यहां स्त्रीलिंग है, यहां नपुंसक लिंग है, और तीनों दे सकता है। इसके बाद दिया हुआ है उपगम्य। क्या दिया हुआ है? उपगम्य। उपगम्य में देखें उप हमारा उपसर्ग है और गम धातु है और ल्यप प्रत्यय है। लेकिन इसको पढ़ने से पहले आप ये जान लीजिए कि आपने जो ये पढ़ा है, केवल शब्द को आपने ये प्रकृति और प्रत्यय दो चीजें जान ली है। तो ये आपकी प्रकृति है, ये आपकी क्या है? प्रकृति है। मतलब वक्तव्यम जो शब्द बना हुआ है इसमें मूल शब्द क्या है? बच। ये धातु है और मूल रूप है, इसीलिए इसको हम प्रकृति बोलेंगे। और पीछे जुड़ने वाला हमेशा प्रत्यय होता है, पीछे जुड़ने वाला क्या होता है? हमेशा प्रत्यय कहलाता है, ध्यान रखिएगा। आगे देखें उपगम्य में उप उपसर्ग है, उपसर्ग की यहां पर कोई बात ही नहीं आई है कि उप, उपसर्ग को आपको बताना है कि नहीं बताना, लेकिन जब कोई शब्द बना हुआ है तो उसमें अगर लगा है उपसर्ग तो जानने में क्या है, ये बात ध्यान रखिएगा। ये आपका उप है, उप उपसर्ग हो गया है, गम आपकी प्रकृति हो गई है। क्या है ये? गम आपकी प्रकृति है और ल्यप आपका प्रत्यय है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक। चलिए आगे देखें, इसमें जैसे ये उप बना हुआ है और ये गम धातु बनी हुई है और ये आपका लिखा हुआ है ल्यप प्रत्यय। क्या लिखा है ये? ल्यप प्रत्यय। ल्यप प्रत्यय में लकार की और पकार की होगी संज्ञा। लकार पकार का मतलब होता है ला और पा, ठीक। तो पा की संज्ञा आपकी करेंगे हलंत्यम से। किससे करेंगे? हलंत्यम। हलंत्यम सूत्र से ला की वो पा की संज्ञा करेंगे और ला की संज्ञा करेंगे लसक्वत तद्धिते, लसक्वत तद्धिते। ये हमारा सूत्र जो लगा हुआ है ये लकार की संज्ञा करेगा और जिसकी संज्ञा होती है तस्लोपा आकर के उनका लोप कर देता है। तो केवल और केवल या शेष रहेगा हमारे पास। ये गम आपका ज्यों का त्यों आ जाएगा और उप आपका ज्यों का त्यों आ जाएगा। अब इसका वर्ण सम्मेलन कृत्य कर देंगे, जोड़ देंगे तो बन जाएगा हमारा उपगम।
क्या बनेगा? उपगम्य बन जाएगा, ध्यान देना। अब यहां उपगम्य बन गया है तो उपगम्य का मतलब होता है समीप आकर, ठीक है ना। अब यहां पर ध्यान रखना कि प्रकृति आपकी गम हो गई है और प्रत्यय आपका ल्यप हो गया। फिर इसके बाद इच्छामि दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? इच्छामि, ठीक। अब इच्छामि में आपको देखना है, सबसे पहले तो जानो कि ये इच्छामि हमारा रूप कहाँ का है। ये उत्तम पुरुष एक वचन का रूप दिया हुआ है, ठीक। यहां पर मैं आपको लिख करके देता हूं, ये आपका लिखा हुआ है प्रथम पुरुष, ये लिखा हुआ है मध्यम पुरुष और ये लिखा हुआ है आपका उत्तम पुरुष। ये आप तीनों जान लीजिए, ठीक। यहां आपका एक वचन, यहां आपका द्विवचन और यहां आपका बहुवचन, ध्यान से देखिएगा, ठीक है ना। ये आपका एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। आप ऐसे आपको इसमें देखना है। यहां पर लिखा हुआ है इच्छति, इच्छति, इच्छतः, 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 इच्छन्ति, इच्छन्ति, ठीक है ना। ये आपका इच्छन्ति हो गया। फिर यहां लिखेंगे आप इच्छसि, यहां रहेगा इच्छतः, इच्छतः और यहां रहेगा इच्छत, इच्छत। फिर इसके बाद यहां रहेगा आपका इच्छामि, जिसका हमको इंतजार है, इच्छामि, इच्छावह और क्या रहेगा इच्छामह, इच्छामह। ये आप देखें ध्यान से, ठीक। तो इच्छामि आ गया है कि नहीं आ गया है? अब जो यहां इच्छामि लिखा हुआ है ये उत्तम पुरुष एक वचन का रूप लगा हुआ है। अब यहां पर क्या करना है कि जो इन्होंने देखी है तो धातु कौन सी है यहां? इस धातु है, इस आपकी धातु है, षटकोण वाला सा है, मूर्धन्य शाह है, इस। फिर इसके बाद मिप प्रत्यय लगा हुआ है। मिप प्रत्यय जो तिगंत होता है, ये तिगंत क्या है? ये तिंग जो लिखा है ना लास्ट में, ये तिगंत है, ये तिप प्रत्यय है। आपको अगर ध्यान देना है तो आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब यहां पर देखेंगे ये लिखा हुआ है तिप, ऐसे देखें तिप तस झी सिप, तिप तस झी सिप थश था, थिप थस था, मिप मिप वश मश, मिप वश मश, ता ताम झा, ता ताम झा, थास थास आथाम, थास आथाम, ध्वम ध्वम मिड मही, मिड वही महिंग महिंग। ये शायद थोड़ा सा आपको कठिन लगेगा, समझ में नहीं आएगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप ये देखें कि ये जो प्रत्यय लगा हुआ, ये प्रत्यय है हमारे, ये जितने भी हम धातु रूप बनाते हैं, ये पठती, देखो यहाँ ती आ गया है तो यहाँ आपका ये बन गया एक क्षति, यहाँ ताहल है, ता का विसर्ग बन जाएगा तो यहाँ ता आ गया है, और झी को यहाँ अंति आदेश हो जाता है तो एक क्षंति बनता है। फिर सिप में यहाँ देखो पठसी बनता है, और था आ गया, थस में यहाँ विसर्ग हो जाएगा तो था बन जाएगा, और ये था है तो ये लास्ट में था लगा हुआ है, और यहाँ मिप लगा है तो देखो यहाँ मा आ गया, मा आ गया, यहाँ वस लगा है तो यहाँ वा आ गया, यहाँ मस लगा है तो यहाँ मा आ गया। ठीक, तो ये हमारे ये जितने भी प्रत्यय लगे हुए हैं ये आत्मनेपद के हैं, और वो हमारे वो सॉरी ये हमारे परस्मै पद के हैं, वो आत्मनेपद के प्रत्यय हैं। ये हमारे अठारह प्रत्यय होते हैं। तिप तस झी सिप थस था मिप मस मस ता तांझा था सा थाम ध्वम इड वही महिंग। ये हमारा यहां से हमने ती को ले लिया और लास्ट में यहां देखो अंगा लगा हुआ है तो यहां से अंगा ले लिया है और ये हमारा अंग बन गया, जो यहां लिखा हुआ है ना तिंग, ये तिंग है, तिंग प्रत्याहार है। ठीक, कभी मौका लगेगा तो इन सारी चीजों पर चर्चा करेंगे, बहुत सारी चीजें हैं व्याकरण में जानने के लिए, लेकिन जब यहां आया है तो मैंने कहा थोड़ा सा तो चर्चा कर दूं। ठीक, अब थोड़ी सी चर्चा करने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि मैं पूरा बता दूं, लेकिन पूरा बताने का मतलब आपको ये भी भूल जाएगा, इसीलिए आपको बस इतना ध्यान रखना है कि ये तीनों तिंग आए हैं, ये आताम आए हुए हैं, कहां से आए हुए हैं। यहाँ आताम भी मैं बताए दे रहा हूं, यहां देखें, यहां देखो ता में से आ को निकाला, यहां आताम, आताम आ गया है, तो ये दोनों में आताम आया है यहाँ। ठीक, तो कोई दिक्कत नहीं है, बाकी मैं आपको बताऊंगा। ठीक, अब यहां पर आपको एक बात ध्यान रखना है कि जो ये इस धातु से मिप प्रत्यय से यहां तिंग बना हुआ है, ये कहां का रूप है, उत्तम पुरुष का है और एक वचन का है, इसीलिए यहां पर इच्छामी बना हुआ है। इस धातु से इक्ष बन जाएगा और मी जुड़ जाएगा तो इच्छामी बन जाएगा। फिर इसके बाद श्रूयताम, तो श्रु धातु है, आताम जुड़ जाएगा तो यहां पर श्रूयताम बन जाएगा। उसी प्रकार से यहां वाजीनाम दिया हुआ है तो वाजीनाम में भी शुरू से वज बन जाएगा, वा और अवगुण हो जाएगा और यहां पर लग जाएगा रूप। तो यहां पर तिंग प्रत्यय के आधार पर यह हमारा षष्ठी का बहुवचन भी बन जाता है वाजीनाम। ठीक, तो आप इस प्रकार से इन प्रत्ययों को बस इतना ध्यान रखना है कि ये आपकी प्रकृति है, ये प्रत्यय है, ये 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 प्रकृति है, ये प्रत्यय है। ठीक, बाजी नाम ये हमारा शब्द भी है घोड़ा, ध्यान रखिएगा, संज्ञा सर्वनाम में भी आ जाएगा, कृदंत प्रत्यय में भी आ जाएगा, वो तद्धित प्रत्यय में।
आगे देखेंगे, इसके बाद हमारा जो शब्द रहेगा, आगे हमारा जो प्रश्न रहेगा वो ध्यान से देखें। तीसरे नंबर का प्रश्न, तीसरे नंबर का प्रश्न हमारा क्या कहता है उसको ध्यान से देखना है। प्रश्न तीसरा है विपरीतार्थकान शब्दान वदत। प्रश्न को समझिएगा, सारे आंसर आपको यहीं मिल जाएंगे। ठीक, विपरीतार्थकान, आपने देखा होगा विपरीत का मतलब होता है, बोले आज तो बहुत विपरीत जा रहे हो। विपरीत का मतलब होता है अपोजिट, अपोजिट का मतलब होता है विलोम, विलोम का मतलब होता है जो हमसे उल्टा होता है, जैसे रात का दिन, सुबह का शाम, ठीक है ना, अंधेरे का उजाला होता है कि नहीं। तो अब यहां पर विपरीत शब्दों की बात हो रही है और Sanskrit में उसको बोलते हैं विलोम पदों को हम विपरीतार्थक विलोम। ठीक, तो यहां लिखा हुआ है विपरीतार्थ खान, कान लिखा है तो ये द्वितीय विभक्ति का बहुवचन रूप लगा है। ते तत्ते तान, ठीक है ना, के कान कई, ये बना है के कान कई केभ्या, के कान कई केभ्या केभ्या केशाम केसु, केभ्या केभ्या केशाम केसु दिया हुआ है ना। अब यहां पर आपको ध्यान रखना है कि जो विपरीत अर्थ कान लगा है तो उन्होंने कहा विपरीतों को, विपरीत अर्थ को, अर्थात विपरीत अर्थ को, शब्दों को वदत माने बोलो, जो विपरीत अर्थ का बोध कराते हैं ऐसे शब्दों को बोलो। यहां भी शब्दान में भी द्वितीय विभक्ति का बहुवचन लगा हुआ है। क्या लगा है यहां? द्वितीय विभक्ति का बहुवचन रूप लगा हुआ है और वदत यहां पर फिर वही लोट लकार आज्ञार्थक मध्यम पुरुष बहुवचन का रूप लग गया। तो आपको यहां भी प्रश्न समझ में आ गया होगा। ठीक, अब यहां पर लिखा है दीर्घायु। दीर्घायु का मतलब होता है बहुत लंबी आयु, दीर्घायु का मतलब लंबी आयु। अच्छा, जैसे आपसे पूछा जाए कि आपके परिवार में दीर्घायु कौन है, बहुत लंबी समय तक आयु, क्योंकि पुराने व्यक्ति बहुत जीते थे, जैसे 100 साल भी पार कर जाते थे, आजकल तो 60-70 ही मुश्किल पहुंचता है, लेकिन पहले के जो पुराने बुजुर्ग लोग होते थे जो 100 प्लस में पहुंच जाते थे, ध्यान रखिएगा। तो कोई आपके परिवार में अगर ऐसा है जो 90 प्लस और 100 प्लस में हो तो आप लिख सकते हैं कि आपके घर में है वही है दीर्घायु आज के समय में। ठीक, लंबी आयु को जीने वाला दीर्घायु, ध्यान रखना। और दीर्घायु जो कम कम आयु में जीत जाए उसको अल्पायु कहते हैं। क्या कहते हैं? विलोम पद ढूंढना है, उल्टा ढूंढना है बिल्कुल। तो दीर्घायु अल्पायु, दीर्घायु अल्पायु, हो गया कि नहीं उल्टा? चलो फिर देखते हैं। प्रीता, प्रीत का मतलब होता है प्रेम करना, प्रीत का मतलब होता है क्या? प्रेम करना। तो इसका भी हम कह सकते हैं कि देखो दुख, दुखित होना या नफरत करना, घृणा करना, ऐसा भी कह सकते हैं। दत्वा माने देने वाला, दे करके, ठीक, और फिर आना माने लेकर के, होता है कि नहीं। उसी प्रकार यश, यश का हो जाएगा आप यश, यश का मतलब होता है आपका चारों तरफ यश फैल जाए, आपका नाम हो जाए, आप चारों तरफ पे आपका, आपको सम्मान मिले, कहीं भी जाएं लोग आपको पूजा, आपको भगवान की तरह देखें कि नहीं, होता है, तो वही यश है। आपके अच्छे विचारों का आचरण जो आपकी कीर्ति और यश को विद्यमान कर दे, वही यश कहलाता है। और बुरे को विचार करते हैं, बुरे वचन करते हैं, वही जो हमारे होते हैं, वही जो हम क्या करते थे, अपयश में बदल जाते हैं, तो वो हमारा विलोम अपयश में हो जाएगा। फिर लिखा हुआ है प्रविशति। प्रविशति का मतलब होता है प्रवेश करना। प्रविशति का मतलब होता है प्रवेश करना, तो प्रवेश करना मतलब प्रविशति। अब अंदर जाना है तो प्रवेश करना है, बाहर जाना है तो क्या हो जाएगा, निकलना। तो इस प्रकार से आप इसको क्या है, विलोम पदों में कर सकते हैं। आप ध्यान से देखिएगा, यहां पर मैंने लिखे हुए हैं, केवल सरल रूप में दिए हुए हैं। आप देखें इसको ध्यान से देखिएगा, फिर मैं बता रहा हूं। ठीक है, पहला शब्द दिया हुआ है हमारा क्या, दीर्घायु। दीर्घायु का हम क्या करेंगे, अल्पायु। दीर्घायु का क्या करेंगे, अल्पायु। मैंने आपको बताया ना, अल्प माने कम आयु वाला। प्रीता, प्रीता माने प्रेम करने वाला, अप्रीता माने जो प्रेम नहीं करता है, दत्वा माने देने वाला, तो गृहीत्वा मतलब ग्रहण करने वाला, कोई देने वाला होगा तो कोई ग्रहण करने वाला होगा। और यश, यश का हो जाएगा अपयश, और प्रविशति का निर्गच्छति, निकलना, निकलता है, प्रविशति माने प्रवेश करता है। ध्यान रखोगे तो विलोम पदों में ज्यादा कुछ बड़ी बात नहीं होती है, विलोम पदों को हम बहुत सरल तरीके से, और मुझे मालूम है आप लोग भी सीख गए होंगे। ठीक, चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। बस प्रश्न को समझ लोगे, आंसर आपसे खुद बन जाएगा। यहां पर दिया हुआ है संधि विच्छेदम कुरुत, संधि विच्छेद करना है और इनको क्या है, बोलना है। ठीक, तो बस यहां संधि विच्छेदम का मतलब होता है ये संधि शब्द दिए हुए हैं और मतलब मिले हुए शब्द। संधि का मतलब होता है मेल जोड़, मेल जोड़, ठीक है ना, मिलकर के रहने वाले संधि कहलाते हैं, और जो अलग अलग रहते हैं वो विच्छेद कहलाते हैं। और कुरुत शब्द दिया हुआ है लोट लकार आज्ञार्थक का, कहां का दिया हुआ है, लोट लकार आज्ञार्थक। तो यहां पर आप ध्यान से देखेंगे, सबसे पहला शब्द दिया हुआ है हमारा सूर्येणैव। क्या दिया हुआ है, सूर्येणैव। आप इसको मिलाएंगे तो आपका क्या बनेगा, ये सूर्य, सूर्येण, सूर्येण प्लस एव। आप इसकी संधि विच्छेद करेंगे ऐसे, सूर्येण प्लस एव। अब यहां पर आपकी कौन सी संधि हो जाएगी, आप यहां से देखेंगे इसमें से आ ले लेंगे और इसमें से ए ले लेंगे। आ के बाद ए आने पर क्या बनता है, आई बनता है। आ के बाद ए आने पर आई बनता है, तो यहां पर आपकी हो जाएगी कौन सी संधि, वृद्धि संधि। यहां आपकी वृद्धि संधि हो जाएगी, और वृद्धि संधि होगी तो सूत्र भी आपको लगाना पड़ेगा, कौन सा, वृद्धि रादैच, वृद्धि रादैच।
ठीक है ना, यहां वृद्धिरादैच हो गया। अब वृद्धिरादैच जैसे ही आपका लगेगा तो वृद्धिरादैच में सूत्र क्या कहता है वो ध्यान से देखें। उन्होंने कहा कि पहले पद में छोटा आ या बड़ा आ हो, उसके बाद ए या आई, दो में से कोई भी हो तो यहां क्या बन जाता है, आई बन जाता है। फिर इसके बाद छोटा आ या बड़ा आ के बाद अगर ओ या औ, ओ या औ अगर आता है तो औ बन जाता है। यह आपकी वृद्धि संधि का नियम है। तो यहां पर तो आप देख पा रहे होंगे कि ए के बाद वो आ के बाद क्या आया है, आई आया है। आ के बाद आई आया है, वो ए आया है तो आई बन गया। तो यहां पर आपको क्या करना है, ये लिखा हुआ है आपका सूर्येण, सूर्येण, तो अणा में से आ को निकाल लिया है, आ को यहां पे निकाल लिया है तो अणा आपका आधा बच जाएगा और इसको आप प्लस में लिख देंगे। फिर दोनों वर्णों को मिलाने के बाद ये बना हुआ है तो इसको आप बीच में लिख देंगे। फिर इसके बाद ए में से ए निकल गया है तो वह बचेगा आपके पास, वाह को आप यहां लिख देंगे। अब इसको आप इसमें जोड़ेंगे तो इसकी दो मात्राएं इस पर लगेंगी। जब दो मात्राएं इस पर लगेंगी तो ये आपका देखो क्या बन गया है, अणा पर दो मात्राएं और वह आपका जुड़ जाएगा सूर्येणैव। क्या बन गया है, सूर्येणैव। तो यहां पर आपकी कौन सी संधि हो जाएगी, वृद्धि संधि। ठीक, फिर इसके बाद आप देखेंगे अगला शब्द हमारा, ये समझ में आ गया है ना वृद्धि संधि का, बिल्कुल सरल होती है। अगर आप धीरे अच्छे से और आराम से समझेंगे तो एक भी संधि ऐसी नहीं है कि जो आपसे ना बने, सारी संधियां बनेंगी। फिर इसके बाद दिया हुआ है एतत्, ठीक है ना, क्या दिया हुआ है, एतत्, एतत् प्लस एव। देखें जरा एक मिनट, पहले आप इसको देख लें, सूर्यणैव, सूर्यणैव को देख लें, सूर्यणैव, ठीक है ना। अब यहां पर देखें एतत् प्लस एव दिया हुआ है, एतत् प्लस एव दिया हुआ है, ठीक, एतदेव। अब यहां पर ता और यहां पर दा देख पा रहे होंगे आप, यहां देखें, यहां यहां दा लिखा हुआ है। अब मैंने तो यहां पर आपको क्या किया है, यहां देखें आप, यहां ता आ गया है, तो ता के स्थान पर आप क्या करेंगे, व्यंजन संधि लगाएंगे। व्यंजन का मतलब Sanskrit में हल संधि, व्यंजन का मतलब आपका क्या हो जाएगा, हल संधि। ठीक, समझ में आ गया। अब यहां पर हल संधि में एक संधि आती है जस्तु संधि, जसत्व संधि, और ये जसत्व संधि है झलाम जस झसी एक सूत्र आता है, कौन सा, झलाम जस झसी, झलाम जस झसी, ये सूत्र है। ये झलों को जस आदेश करता है, मतलब तीसरे वर्ण में परिवर्तन, तो एतत् की जगह एतद हो जाएगा, एतत् की जगह एतद और प्लस एव दिया हुआ है। ठीक, ए की मात्रा इस पर लगाएंगे तो यहां पर ता वर्ग का परिवर्तन किसमें हो गया, तीसरे वर्ण में। क्यों? क्योंकि ता, था, दा प्लस ता था दा धा न दिया हुआ है। अब यहां देखें ये पांचों वर्ण है, इसका तीसरा अक्षर क्या है? द. तो यहां पर आप क्या कर दोगे? द और ए की मात्रा इस पर लगाओगे तो ये बनेगा आपका क्या? एतद एव, एतदेव। क्या बन गया है? एतदेव। तो यहां पर आपकी व्यंजन संधि हो जाएगी। चलो आगे देखें, आगे दिया हुआ है आपका प्रीतोस्मि। क्या दिया हुआ है? प्रीतोस्मि, प्रीतः प्लस अस्मि। क्या दिया हुआ है? प्रीतः प्लस अस्मि। चलिए यहां देखें, ये लिखा हुआ है प्रीतः प्लस अस्मि, ठीक, प्रीता प्लस अस्मि, तो विसर्ग के स्थान पर आप विसर्ग संधि हो जाएगी। यहां तो आपको स्पष्ट विसर्ग दिख रहा है, और जब स्पष्ट विसर्ग दिख रहा है तो आप विसर्ग संधि के स्थान पर, विसर्ग के स्थान पर क्या करोगे? वो कर दोगे, तो प्रीतो और आ आ जाएगा अवग्रह के रूप में, ये बन जाएगा प्रीतोस्मि, बन जाएगा कि नहीं? प्रीतोस्मि। अब यहां पर आपका जब प्रीतोस्मि बन जाएगा तो यहां उत्त संधि का योग भी बनेगा, जो उत्त संधि हमारी विसर्ग का भेद माना जाता है, ठीक है ना, विसर्ग संधि के अंतर्गत आता है, तो इसमें आपका प्रीतोस्मि हो जाएगा। अगला शब्द दिया हुआ है तस्मादुभयम, तस्मादुभयम, तस्मात् प्लस उभयम, तस्मात् प्लस उभयम। तो यहां देखेंगे ये लिखा हुआ है तस्मात् प्लस उभयम दिया हुआ है, तस्मात् प्लस उभयम। तो यहां भी आपकी वही हमारी हल संधि रहेगी। कौन सी रहेगी यहां? हल संधि रहेगी। और हल संधि का मतलब व्यंजन संधि, हल संधि का मतलब व्यंजन, वही आपका तीसरे वर्ण में एक का तीन, पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में परिवर्तन, तो ता था दा धा ना, ठीक है ना, ता वर्ग का तीसरे वर्ण में परिवर्तन, तस्मात् की जगह तस्माद, तस्मात् की जगह तस्माद, ता वर्ग का तीसरे वर्ण में परिवर्तन, और उभयम का यहां उ आ जाएगा, उभयम आ जाएगा कि नहीं, उभयम। अब उ को इसमें जोड़ोगे तो ये क्या बनेगा आपका, तस्मादु, तस्मादु भयम दिया हुआ है, तस्मादु भयम बन जाएगा कि नहीं। तो यहां पर भी आपकी कौन सी संधि हो जाएगी, हल संधि। ये कौन सी संधि है, हल संधि। और हल संधि के अंतर्गत आपकी वही जसत्व संधि, तीसरे वर्ण में परिवर्तन। फिर इसके बाद आप देख पा रहे होंगे अगली संधि जो दी हुई है, अगली संधि है आपकी नेक्षामी, दिया है ना, देखो ये लिखा है नेक्षामी, तो ना प्लस इच्छामी, ना प्लस इच्छामी, ना प्लस इच्छामी दिया हुआ है, दिया है कि नहीं? तो यहां पर ना में से आपको क्या लिख लेना है, आ, और यहां पर ना आपका आधा हो जाएगा क्योंकि स्वर निकल गया ना, तो इच्छामी का आपको ई ले लेना है और यहां आधा चा और छामी ये आपका अलग हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? अब आ के बाद ई आने पर ये दो वर्ण आपको ध्यान रखना है, आ के बाद ई आने पर, ठीक, क्या बनता है, ए बनता है। आ के बाद ई आने पर ए बनता है, तो वो कैसे बनेगा, ये ना आपका ज्यों का त्यों आ जाएगा और यहां देखो आधा चा और छामी आपका बचा हुआ था, ठीक, तो यहां पर आपको ध्यान रखना है एक छामी ये आ गया। ना की मात्रा इस पर लगाओगे वर्ण सम्मेलन कृत्य करने पर तो ये बनेगा ने और आधा चा और छामी बन जाएगा नेक छामी, बन जाएगा कि नहीं? ये बन गया है आपका नेक छामी। तो इसमें कौन सी संधि हो जाएगी, गुण संधि, गुण संधि रहेगी। और गुण संधि का सूत्र कौन सा रहेगा, आद गुणा। कौन सा रहेगा, आद गुणा। ये आद गुणा क्यों लगा यहां पर, ये भी जानना हमारे लिए जरूरी है। क्यों आद गुणा ये कहता है कि पहले पद में छोटा आ या बड़ा आ हो, उसके बाद छोटी ई या बड़ी ई हो, तो दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं, ए बनाते हैं। पहले पद में छोटा आ या बड़ा आ हो और उसके बाद अगर यहां पर छोटा ऊ या बड़ा ऊ हो, तो यहां दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं, ओ बनाते हैं। ये आपकी गुण संधि का नियम है। और यहां पर भी देख रहे हैं आ के बाद क्या आ गया, ई आ गया, आ के बाद ई आया है, इसीलिए यहां पर ए बन गया है, ए बन गया, यहां गुण संधि हो गई। चलिए ठीक, चलें आगे देखते हैं, आगे देखेंगे और इसमें अगला हमारा जो शब्द होगा वो ध्यान से देखना, नेक्षामी हो गया। चलिए इसमें चार ही प्रश्न थे, मैं सोच रहा था अभी एक और प्रश्न है पांच, लेकिन कोई नहीं, इसमें आपके चार ही प्रश्न हैं और चारों प्रश्नों को बहुत अच्छे से किया है, आप भी इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा और आपको याद भी हो गए होंगे। किस किस को आपको 60-70% याद हो गए हैं वो जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर बताएं। और बिल्कुल भी आपको चिंता करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आप चाहे सीबीएसई बोर्ड से हो, सीबीएसई इंग्लिश मीडियम से हो, चाहे CBSE Hindi medium, UP board, Bihar board, MP board, कहीं से भी हो, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को देता है 100% फ्री एजुकेशन। Magnet Brains परिवार आप लोगों को क्लास सेवन से लेकर के ट्वेल्थ तक की संपूर्ण कक्षाएं बिल्कुल यूट्यूब चैनल पर आपको निःशुल्क दे रहा है, आपसे कोई भी रुपया पैसा नहीं ले रहा है, और वो भी बेस्ट कंटेंट के साथ। ऐसे जैसे देखिएगा कोई यत्र तत्र सर्वत्र यहां वहां से आपके टीचर आ रहे हैं और बहुत बेस्ट टीचर आ रहे हैं उच्च गुणवत्ता के साथ और उच्च यो उसके योग्य शिक्षकों के द्वारा आप लोगों को यहां पर शिक्षा अध्ययन करवाई जाती है। तो आप लोगों को बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तो आप लोगों को करना क्या है, आप बस जैसे ही यूट्यूब पर पहुंचेंगे तो आपको Magnet Brains, अगर आप hindi medium पर हैं तो hindi medium से और इंग्लिश मीडियम से चाहते हैं तो इंग्लिश मीडियम पर जाकर के आप सारी कक्षाओं का चयन कर सकते हैं। कोई भी क्लास हो, ध्यान रखिएगा सेवन से लेकर के ट्वेल्थ तक की बात कर रहा हूं और इंग्लिश मीडियम hindi medium दोनों की बात कर रहा हूं। कोई भी सब्जेक्ट हो, हिंदी, इंग्लिश, Sanskrit, आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ, कोई भी हो, सारे सब्जेक्ट आपको यहां मिलेंगे, ध्यान रखिएगा। और विशेष रूप से आपके लिए एक सूचना, जो सूचना हमारी है कि Magnet Brains परिवार की ओर से Magnet Brains आपके इस प्लेटफॉर्म के द्वारा आपके यहां से जहां से आप अध्ययन करते हैं वहां से संपूर्ण सब्जेक्ट के, ध्यान रखिएगा, और सभी टीचरों के द्वारा बेस्ट मटेरियल के साथ यहां पर नोट्स तैयार किए गए हैं। और वो नोट्स कैसे रहेंगे, ई नोट्स और ई बुक्स के माध्यम से आपको यहां से नोट्स प्राप्त हो सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, उसकी योग्यता क्या है, उसकी वरीयता क्या है, उससे क्या होगा, आपको मैं बता दूं कि अगर आप जिस क्लास में पढ़ रहे हैं, आप क्लास में यहां पढ़ रहे हैं और क्लास में पढ़ने के बाद अगर वही कंटेंट जो आप बोर्ड पर पढ़ रहे हैं यहां पर आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, अगर वही कंटेंट आपके पास आ जाए तो आपको डबल मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और डबल मेहनत के बिना किए आपके उत्तम अंक आएंगे परीक्षा में, ध्यान रखिएगा। तो बिल्कुल भी देर नहीं करना है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, नीचे जैसे ही लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको यहां से प्राप्त हो जाएगी। तो देर नहीं करिएगा और यह खबर आप बिल्कुल आग की तरफ फैला दो। आपको सबको यह शेयर करना है, बताना है कि यहां से नोट्स आपको कितने बेहतर तरीके से मिल रहे हैं। तो बिल्कुल भी आपको ये बात देर नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। और हाँ, प्लेटफॉर्म पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। नए वीडियो की अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ध्यान रखिएगा। और हाँ, अगले वीडियो तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।